दोस्तों, Suvidha app में smart meter उपभोक्ताओं के लिए एक अलग से नया ऑप्शन जोड़ा गया है, जिसके माध्यम से आप Suvidha app में ही smart meter से रिलेटेड डिटेल देख पाएंगे, अपना smart meter recharge कर पाएंगे। साथ ही ये आपका बैलेंस चेक करने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। दोस्तों, ये ऑप्शन सबसे बेस्ट कैसे है, मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसके बारे में हम लोग आज इस वीडियो में लास्ट में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं कि आप Suvidha app से अपना smart meter का डिटेल कैसे देखेंगे और उसे कैसे रिचार्ज करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं zarooribaatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको Suvidha app को अपडेट करना होगा। इसके लिए आप प्ले स्टोर में चले जाइए और यहाँ पे सर्च करिए Suvidha app. है तो यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, अगर नहीं है अपडेटेड है तो यहाँ पर अपडेट कर लीजिए। मेरा ऐप अपडेटेड है इसलिए यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन हमको नहीं मिल रहा है। आप अपडेट कर लेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे इंटरफेस चेंज हो गया है थोड़ा। आप देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिल गया है Smart Meter Services, यहाँ से आप जा सकते हैं, या फिर ये सेम ऑप्शन आपको बिलिंग एंड पेमेंट सर्विसेज में भी दिखता है। यहाँ भी जाएंगे तो आपको ये एक ऑप्शन मिलता है Smart Meter Services. ये दोनों ऑप्शन सेम ही है, यहाँ से भी आप जा सकते हैं। तो यहाँ आप जाके क्या करेंगे, अपना smart meter का सी ए नंबर डालेंगे। तो यहाँ पे हम अपना सी ए नंबर डाल देते हैं। इसके बाद आपको smart meter से रिलेटेड चार डिटेल आपको दिखते हैं। पहला, सबसे पहले आपको आपका नाम दिख जाएगा कि किस नाम से कनेक्शन है। उसके बाद से आपका meter नंबर, कौन सा meter नंबर आपके घर पे इंस्टॉल्ड है वो meter नंबर दिखता है। उसके बाद से आपका प्रेजेंट बैलेंस दिखता है, कितना बैलेंस आपके smart meter का बचा हुआ है। उसके में नीचे में आपका कनेक्शन का स्टेटस दिखता है कि आपका लाइन चालू है या फिर डिसकनेक्टेड है। जैसे अगर आपका लाइन डिसकनेक्ट हो गया है बैलेंस नहीं होने के कारण, तो यहाँ पे आपको मैसेज आएगा। अभी प्रेजेंट में ये स्टेटस दिख रहा है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन कनेक्टेड है। अगर डिसकनेक्टेड रहेगा तो यहाँ पे आपको रेड करके रेड कलर में एक मैसेज लिखेगा कि आपका बैलेंस कम होने के कारण आपका लाइन कटा हुआ है। उसके नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलता है रिचार्ज करने का। आप यहाँ पे जितना भी अमाउंट चाहें डाल के रिचार्ज कर सकते हैं, इसमें कोई लिमिट या मिनिमम अमाउंट नहीं है। आपको सिर्फ मिनिमम अमाउंट का ध्यान उस समय रखना है जब आपका बैलेंस नेगेटिव में है। अगर बैलेंस आपका ये नेगेटिव में है तो जितना भी नेगेटिव अमाउंट है उससे अधिक का रिचार्ज करें ताकि आपका बैलेंस पॉजिटिव में आए और आपका लाइन डिसकनेक्टेड है तो चालू हो सके। क्योंकि अगर उससे कम का करेंगे रिचार्ज तो आपका बैलेंस पॉजिटिव में नहीं आ पाएगा और आपका लाइन चालू नहीं हो पाएगा। चलिए हम लोग एक इसमें पचास रुपये का रिचार्ज करके ट्राई करते हैं कैसे रिचार्ज होना है। आप रिचार्ज ऑप्शन पर जाइए, आपको यहाँ पे रिचार्ज अमाउंट आ गया। सबसे ऊपर में आपका डिटेल आ जाता है, नाम, आपका अकाउंट नंबर, आपका कितना अमाउंट से रिचार्ज कर रहे हैं, आपका जो मोबाइल नंबर इंटर्ड है वो आ जाता है। ये एक तो वेरिफिकेशन पेज है जो आप यहाँ पे मैच कर लीजिए कि सारी डिटेल सही है कि नहीं। उसके बाद से आप मेक पेमेंट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद से ये आपका बिल डेस्क वेब पोर्टल पे रिडायरेक्ट होगा। ओके पे क्लिक करने पे यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल गया। आप Credit Card से कर सकते हैं, Debit card से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट है जो यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं। जो आप बहुत लोग चाहते हैं कि यूपीआई के थ्रू रिचार्ज करें, तो यूपीआई बहुत ही पॉपुलर ऑप्शन है, यहाँ पे आप जा सकते हैं। दोस्तों ये जो QR code है और यूपीआई दोनों सेम ही ऑप्शन है। आप दोनों में जाएंगे तो आपको QR code का भी ऑप्शन मिलेगा और यूपीआई आपका जो यूपीआई आईडी है वो डालने का ऑप्शन मिलेगा। अभी हम लोग जैसे यूपीआई में चलते हैं तो आप भीम पे और यूपीआई सेलेक्ट करना है, मेक पेमेंट पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, ऊपर में है आप यहाँ पे यूपीआई आईडी अपना डाल सकते हैं। यूपीआई आईडी डाल के आप मेक पेमेंट पे करेंगे तो आपका जो भी यूपीआई से लिंक अकाउंट है, चाहे फ़ोन पे का है या गूगल पे का है, वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन जाएगा, वहाँ से आप अप्रूव करेंगे तो पेमेंट आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है कि डायरेक्ट आप QR code स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक here to scan. यहाँ पे आप स्कैन करेंगे तो ऑटोमेटिक आपके पास जितने अमाउंट का आप रिचार्ज कर रहे हैं उतने अमाउंट का पेमेंट करने का ऑप्शन आपको आ, उस यूपीआई में आ जाएगा। चाहे आप फ़ोन पे से या गूगल पे से कर रहे हैं, आप इस कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। आपका पेमेंट ये सक्सेसफुल हो जाएगा और आपका अमाउंट रिचार्ज हो जाएगा। हम लोग बैक आ जाते हैं। इसमें आप बाकी के Debit card या Credit Card जो भी ऑप्शन आप चूज़ करना चाहें चूज़ करके रिचार्ज कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में ही बताया था कि आपको smart meter का बैलेंस चेक करने के लिए ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन कैसे है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपका जो smart meter का बैलेंस है वो अपडेटेड बैलेंस शो करता है। दोस्तों अपडेटेड बैलेंस का मतलब ये नहीं है कि आपको 10 मिनट पहले तक का आपने कितना कंजम्पशन किया है वो शो करेगा। अपडेटेड बैलेंस का मतलब है कि जो भी लास्ट डिडक्शन है, आपका लास्ट पेमेंट अपडेट है जो हमारे सर्वर पे, वो डिटेल आपको यहाँ पर दिखता है। जबकि Bihar Bijli smart meter में आप अगर चेक करते होंगे तो कभी कभी आपको एक दिन पहले का बैलेंस शो कर रहा होता है या फिर अपडेटेड बैलेंस नहीं रहता है, जिसके कारण आप जब भी रिचार्ज करते हैं तो आपको डिफरेंस अमाउंट पता चलता है। जैसे अगर आपका दो सौ रुपये वहाँ बैलेंस शो कर रहा है, आप पाँच सौ का रिचार्ज करते हैं तो आपको सात सौ रुपये बैलेंस नहीं शो करता है, आपको सात सौ से कुछ कम बैलेंस आता है। तो आपको कन्फ्यूजन होता है कि आपका जब दो सौ रुपया बैलेंस था, पाँच सौ मैंने रिचार्ज किया तो सात सौ बैलेंस क्यों नहीं आया, या फिर आपका दो सौ रुपया मान लीजिए नेगेटिव में बैलेंस शो कर रहा है, आपने पाँच सौ बैलेंस का रिचार्ज किया तो आपको तीन सौ रुपया बैलेंस नहीं मिलता है, तीन सौ से कम बैलेंस मिलता है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपको वहाँ पे जो बैलेंस आपका शो हो रहा होता है वो अपडेटेड बैलेंस नहीं रहता है, वो आपको एक दिन पहले का बैलेंस शो कर रहा होता है और आप जब रिचार्ज करते हैं तो अपडेटेड बैलेंस के अकॉर्डिंग आपका रिचार्ज अमाउंट अपडेट होता है, तो आपको वो डिफरेंस पता चलता है, आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। चलिए हम लोग एक एग्जांपल से देखते हैं कि आप कैसे आपको यहाँ पे डिफरेंस शो हो रहा है। जैसे अब मेरा एक अकाउंट है, हम सबसे पहले चलते हैं Bihar Bijli smart meter app में, देखते हैं कि हमको यहाँ पे बैलेंस कितना शो हो रहा है। आप यहाँ पे नीचे में आ जाइए पे बिल और रिचार्ज में, हम यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर डालते हैं।
अब देखिए हमको यहाँ पे शो हो रहा है पाँच सौ बासठ रुपया बैलेंस है तीन जून का, मतलब ये कल का बैलेंस शो कर रहा है। आज हम लोग चार तारीख के डेट में वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो तीन तारीख के डेट का बैलेंस शो कर रहा है कि हमारा पाँच सौ बासठ रुपया है। ये अपडेटेड बैलेंस नहीं है। अगर आप यही कंज्यूमर आईडी का अगर आप सी ए नंबर चेक करते हैं Suvidha app में, तो Suvidha app में हम चलते हैं Smart Meter Services में, हम फिर से यही अकाउंट नंबर डालते हैं और गेट कंज्यूमर डिटेल्स पे क्लिक करिए। अब देखिए यहाँ पे हमको बैलेंस शो कर रहा है पाँच सौ इकतीस रुपया, जबकि Smart Meter App में हमको पाँच सौ बासठ रुपया शो कर रहा था। तो इसका मतलब है कि वहाँ पे जो बैलेंस शो कर रहा था वो एक दिन पुराना है। एक दिन में मेरा जो डिडक्शन हुआ है आज का वो अपडेटेड पाँच सौ इकतीस रुपया। अब मैं अगर रिचार्ज करूँगा तो पाँच सौ इकतीस रुपये के अकॉर्डिंग हमारा बैलेंस अपडेट होगा। अगर मैं एक हज़ार का रिचार्ज करता हूँ तो यहाँ पंद्रह सौ इकतीस रुपया बैलेंस मेरा होगा, ना कि पंद्रह सौ बासठ रुपया। सेम चीज़ आपको Smart Meter के केस में भी होगा। अगर आप Smart Meter App से चेक करते हैं आपको पाँच सौ बासठ रुपया दिखेगा। आप एक हज़ार का रिचार्ज करेंगे तो आपको पंद्रह सौ इकतीस रुपया आएगा। फिर आपको कन्फ्यूजन होगा कि मेरा तीस रुपया बैलेंस कहाँ चला गया। क्योंकि ये इसलिए होता है क्योंकि आपको वहाँ पे अपडेटेड बैलेंस शो नहीं हो रहा होता है। इसलिए मैंने बोला था कि ये ऑप्शन आपको बैलेंस चेक करने के लिए सबसे best option है। तो दोस्तों इस तरह से आप Suvidha app की मदद से Smart Meter का बैलेंस चेक कर सकते हैं और उसे रिचार्ज कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तक नई नई वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।